हाय एवरीवन, तो True Engineer की इस वीडियो के अंदर हम एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ समझने वाले हैं टाइप्स के बारे में। Cloud Computing में जो हमने क्लाउड्स देखे थे वो कितने तरीके के होते हैं। सो, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो सकता है आप लोगों के लिए एंड इसी को बहुत ही ज़्यादा मैंने एकदम प्रिसाइज वे में समझाने का ट्राई किया इस वीडियो के थ्रू, ठीक है। सो, जो जनरली टाइप्स की अगर मैं बात करूँ क्लाउड्स की, है ना, तो वो दो तरीके से देखी जाएगी। क्लियर है? दो तरीके से। First one is your service model and second one is your deployment model. तो ये दो तरीके से हम जो देखेंगे वो क्या देखेंगे, टाइप्स ऑफ क्लाउड्स, ठीक है। यस, क्लियर है। एंड इसकी कंप्लीट डेफिनेशंस आप देख सकते हो नोट्स के अंदर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। अब मैं बार बार वही नहीं बोलता रहूँगा, आगे देखेंगे अब। सो टाइप्स की बात करते हैं हम। सबसे पहले क्या देखेंगे, डिप्लॉयमेंट मॉडल के बारे में देखेंगे, then service model के बारे में चले जाएंगे, समझ लेंगे, ठीक है, ओके। अब डिप्लॉयमेंट मॉडल मीन्स कि ये हमारे को कुछ ऐसे टाइप्स ऑफ क्लाउड्स मिलेंगे like public clouds, private clouds, hybrid clouds and multi clouds, ठीक है। तो ये सारे क्लाउड्स रहते हैं एंड इनका काम क्या है। प्राइवेट क्लाउड का मतलब ये है कि हम जो भी third party service providers use कर रहे हैं, suppose Amazon web services, Google cloud platform या तो फिर माइक्रोसॉफ्ट के कुछ एजोर वेजोर, तो ये सारे जो भी हम third party service provider use कर रहे हैं, है ना, सो ये हमें क्या मिलेंगे, पब्लिकली मिल जाएंगे, ठीक है। सो ये काम हो रहा होता है पब्लिक क्लाउड के अंदर। प्राइवेट क्लाउड के अंदर ये हम डेडिकेटेडली क्या कर रहे हैं, प्राइवेटली इसको बना रहे हैं एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन के लिए। सो you can say कि प्राइवेट क्लाउड के अंदर ये सभी के लिए पब्लिकली नहीं है ओपन, एंड हम ये जो सर्विस प्रोवाइडर्स या जो हम सर्विसेज लेंगे वो डायरेक्टली एक, है ना, ऑर्गेनाइजेशन के लिए लेंगे, ठीक है। तो ये काम हो रहा होगा प्राइवेट क्लाउड के अंदर, क्लियर है, जिसके अंदर हमें कंप्लीट कंट्रोल मिलेगा, हमें सिक्योरिटी मिलेगी, है ना। अगर हम पब्लिक क्लाउड के अंदर बोलेंगे तो उतनी ज़्यादा सिक्योरिटी हमें नहीं मिलेगी, ठीक है। एंड बात करते हैं तीसरे क्लाउड जो है डिप्लॉयमेंट का ही टाइप, उसके अंदर आता है हाइब्रिड। हाइब्रिड का मतलब क्या है कि हमें दोनों चीज़ें देखने को मिल सकती है, थोड़ी बहुत पब्लिक रिलेटेड, थोड़ी बहुत प्राइवेट रिलेटेड, ठीक है, क्लियर है। तो जो यहाँ पे नॉन सेंसिटिव डेटाज हैं, है ना, नॉन सेंसिटिविटी चीज़ें हैं, वो पब्लिक क्लाउड की तरफ वर्क करेंगी। एंड जो थोड़ी बहुत सेंसिटिव चीज़ें हैं लाइक बिजनेस पर्सपेक्टिव जो बात है, है ना, जो फ्लेक्सिबिलिटी, स्केलेबिलिटी, वो सब यहाँ पे हाइब्रिड के अंदर वो प्राइवेट की तरह वर्क करेंगी। तो अभी हमने क्या चीज़ें देख ली, सिंपल सिंपल वे में पब्लिक देख लिया, पब्लिक क्लाउड, प्राइवेट समझ लिया एंड हाइब्रिड समझ लिया, ठीक है। अब जो लास्ट है which is called multi cloud. अब मल्टी क्लाउड के अंदर क्या हो रहा होता है वो समझता है। सो मल्टी क्लाउड यहाँ पे मल्टीपल क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर की तरह वर्क करा होता है, जिसमें होस्ट डिफरेंट होते हैं, मल्टीपल्स होते हैं, ठीक है, क्लियर बात। तो यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, जस्ट लाइक रिडंडेंसी इंप्रूव होती, मतलब रिडंडेंसी समझ रहे हो, हाँ भाई समझ रहे हो, तो वो इम्प्रूव होती हुई दिखेगी। एंड यहाँ पे हमें परफॉर्मेंस ओवरऑल ऑप्टिमाइज होते हुए दिखेगी। सो ये सारा काम हमें मल्टी क्लाउड्स के अंदर ज़्यादा देखने को मिल जाता है। सो अगर आपको कोई भी types of cloud पूछ रहा है तो आप सबसे पहले डिप्लॉयमेंट cloud समझाएं, या तो फिर सर्विस मॉडल भी समझा सकते हो, आपके ऊपर है। तो आप सर्विस मॉडल समझाएं या डिप्लॉयमेंट मॉडल समझाएं, आपके ऊपर है। मैंने अभी डिप्लॉयमेंट मॉडल समझाया True Engineer के इस वीडियो की हेल्प से। एंड देखो कंप्लीट नोट्स लेने हैं, सब चीज़ बहुत डिटेलिंग में डिस्कस्ड है, ये सब डेफिनेशन वाइज, तो वो सब आपको मिल ही जाएगा। यहाँ पे एक छोटा सा डिफरेंस बन सकता है, वो डिफरेंस बन सकता है एक पब्लिक cloud और प्राइवेट cloud के बीच में। सो यहाँ पे डायग्राम से ही समझ में आ रहा है, पब्लिक cloud ऐसा cloud है जो सभी के लिए ओपन है, ठीक है, एंड ये ब्लू कलर से भी दिख रहा है कि सभी के लिए ओपन है। प्राइवेट cloud लिमिटेड एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन के लिए है ना, ये यूज़फुल हो जाता है। एंड ये समझ सकते हो आप सिंपल वे में, जो कि मैंने आपको अभी बताया था। और डेफिनेशन देखते हैं यहाँ पे क्या बताया, पब्लिकली शेयर्ड वर्चुअलाइज्ड रिसोर्सेज। तो यहाँ पे जो रिसोर्सेज हैं वो पब्लिकली सभी के लिए शेयर है, ओपन टू यूज़ है, ठीक है। एंड यहाँ पे प्राइवेटली शेयर्ड वर्चुअलाइज्ड रिसोर्स, तो ये लॉक भी लगा हुआ है, तो हर किसी बंदे के लिए नहीं है, ओपन नहीं है, तो ये कहलाएगा हमारा प्राइवेट cloud. ऐसे ही public cloud support multiple customers, जबकि यहाँ पे डेडिकेटेड कस्टमर्स के लिए ही काम हो रहा होगा प्राइवेट cloud के अंदर, और पब्लिक के अंदर सभी के लिए होगा। Support connectivity over the internet, ये बात तो सही है, इंटरनेट तो हर जगह ही चाहिए भाई, चाहे पब्लिक हो चाहे प्राइवेट हो। यहाँ पे क्या है, इंटरनेट तो चाहिए चाहिए, साथ में fibre and private networks as well, ठीक है। तो फाइबर ऑप्टिक केबल्स के थ्रू भी यहाँ पे काम हो जाएगा, क्लियर है। तो ये आप लिख सकते हो छोटी मोटी चीज़ें। एंड यहाँ पे लिखा है suited for less confidential information, तो ये पब्लिकली है तो डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं हाइड होंगी, यहाँ पे सिक्योरिटी इतनी ज़्यादा अच्छी चीज़ नहीं होगी, तो उससे बेटर यहाँ पे अगर सिक्योरिटी की बात करी जाए, उसका एनहेंसमेंट प्राइवेट cloud में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। So suited for secured confidential information and the core systems, clear बात। तो मैंने आपको एक बहुत ही सिंपल वे में डिप्लॉयमेंट मॉडल्स के बारे में, public, private, hybrid and multi clouds के बारे में एक ब्रीफ आइडिया दे दिया। तो अब बात करते हैं सर्विस मॉडल्स की। यस, सर्विस मॉडल में अब आप देखोगे तीन चीज़ें, और I A S, P A S and S A A S, ठीक है। आई का रिप्रेजेंटेशन है infrastructure as a service, P A S का है प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस, और यहाँ पे सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, ठीक है। तो ये आप किसके अंदर बताओगे, सर्विस मॉडल के अंदर। अगर टाइप्स पूछेगा तो आपको ये सारे टाइप्स बताने हैं, क्लियर है बात, समझ रहे हो। तो ये हम अब सीखेंगे कि Cloud Computing में क्या-क्या टाइप्स हैं as a service model. So सबसे पहले बात करते हैं सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस की। तो सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस में अगर हम ये देखें, ऑन साइट बात करें, अगर मैं कोई भी एक वेबसाइट बना रहा हूँ, फॉर एग्जांपल मैं एक True Engineer की वेबसाइट बना रहा हूँ। अब True Engineer की वेबसाइट में एक तो ये पॉसिबिलिटी है कि मुझे कुछ भी नहीं आता है, मैं चाह रहा हूँ कि एक मेरे को वेबसाइट चाहिए, तो ये समझो कि मेरे को एक सॉफ्टवेयर बिल्ड करना है, बट हमें ये नहीं पता कि फ्रंट एंड कैसे दिखने वाला है, बैक एंड किस तरीके से होने वाला है, डेटाबेस में किस तरीके से डेटा एंट्री होने वाली है, रेप्लिकेशन बनने वाला है, डेटा का कॉपी होने वाला है, एंड किस तरीके से नेटवर्किंग में सारा काम हो रहा होने वाला है। तो हमें बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। मेरे को बस एक सॉफ्टवेयर और एक एप्लीकेशन चाहिए, मैं सामने वाली पार्टी को पैसे देने के लिए फुल तैयार हूँ। So software as a service एक तरीके का क्या है, सर्विस आपको डिलीवरी प्रोवाइड करवाएगा या फिर एप्लीकेशन प्रोवाइड करवाएगा ओवर द इंटरनेट. एंड ये कैसे करवाएगा, ये हमें सारी चीज़ें देगा, application, data, run time, middleware, operating system, virtualization, server, storage and networking, सारी चीज़ें देगा। रेड का मतलब है कि सर्विस प्रोवाइडर ये सारी चीज़ें हमें देगा। एंड ये जहाँ पे जो ब्लू का मतलब है, इसका मतलब है ये हमें आती हैं, ये हम चीज़ें खुद से कर लेंगे, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस देख रहे हैं सबसे पहले। तो सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस में हमें कुछ भी नहीं आता, हम सामने वाली पार्टी को पैसा देने के लिए तैयार हैं। सामने वाली पार्टी कौन है भैया? Third parties like Amazon web services, ठीक है। ऐसे ही हमने गूगल का क्लाउड प्लेटफॉर्म, तो ये सारी थर्ड पार्टीज़ हैं, ये हमें सर्विस प्रोवाइड करवाएंगी, सर्विस प्रोवाइडर कहते हैं इन सभी को, ठीक है। So software as a service में ये हमें पूरी चीज़ें प्रोवाइड करवाएंगी। ये जो देख रहे हो, अगर मैं इसको मार्क करूं एंड कलर कुछ अलग सा लेते हैं, तो हमें ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाएंगी सर्विस प्रोवाइडर्स, हमें ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाएंगे एंड हमें उनको उस बिहाफ पे पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो मेरी जो डिमांड थी, मेरी जो चीज़ें थी, वो यहाँ पे इजीली हो जाएंगी। So this is your software as a service. तो हमें कंप्लीट सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट है, वो कौन बनाएगा? सर्विस प्रोवाइडर हमारे लिए बना देगा, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ है प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस। अब प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस से क्या मतलब बैठता है? हमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, यस, हमें फ्रंट एंड आता है, ठीक है भाई, हमें बाकी चीज़ें आती हैं थोड़ी बहुत, यस, बट हमें क्या दिक्कत है, हमें चाहिए क्या एज अ प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म चाहिए हमें, ठीक है। सो उस केस में, उस केस में हमें किसका यूज़ करना पड़ेगा? Platform as a service, clear है। सो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड्स अगर कोई हमें करवा देगा, हाँ, है ना, तो हमारा काम आसान हो जाएगा। सो ये प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस में हमें क्या क्या चीज़ें मिल रही होती हैं, सर्वर्स, सर्विस प्रोवाइडर्स हमें क्या क्या चीज़ दे रहे होते हैं, run time, middlewares, operating systems, virtualization, server, storage and networking. तो ये सारी चीज़ें दिख रही हैं, ये प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस में हमें प्रोवाइड होती हैं। सर्विसर्स, ये जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो ये सारी सर्विसेज हमें प्रोवाइड करते हैं, क्लियर है, समझो। तो ये काम हो रहा होता है पी ए ए एस में। अब I A A S which is called infrastructure as a service. Infrastructure as a service में क्या हो रहा होता है कि हमें पता है, हमारे पास हमें फ्रंट एंड बनाना आता है, बैक एंड बनाना आता है, डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी आती है, हमें प्लेटफॉर्म भी पता है।
बट हमें क्या चाहिए, फाइनली सॉफ्टवेयर को होस्टिंग करनी है, कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर हमें डालना है, है ना, कहीं ना कहीं हमें सारी चीज़ें चाहिए। तो उस केस में हम ये सारी जो सर्विसेज हैं वो यूज़ ले रहे होते हैं, ये सर्विसेज का यूज़ ले रहे होते हैं थर्ड पार्टी के थ्रू, ठीक है, like virtualization, server, storage and networking. बाकी मुझे पता है मेरे को एप्लीकेशंस के बारे में, डेटा के बारे में, run time, middleware and OS के बारे में एक अच्छी खासी अंडरस्टैंडिंग है। सो हम ये सारी चीज़ें ले रहे होते हैं। इससे क्या पता चला कि यार सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस में हम पूरा कंप्लीट सॉफ्टवेयर किसी थर्ड पार्टी के ऊपर डिपेंडेंट है, तो सबसे ज़्यादा पैसा मुझे इसी सर्विस में देना पड़ेगा अगर मैं ये सर्विस ले रहा होता हूँ तो, ठीक है। बाकी आप लोग देख रहे हो, समझदार इतने हो, ठीक है, क्लियर है बात। सो आज हमने इस वीडियो के अंदर टाइप्स ऑफ क्लाउड्स देखे, ये Cloud Computing आप टाइप्स देखो, सर्विस मॉडल भी आप में एंड ये डिप्लॉयमेंट मॉडल के भी आप में, दोनों के बारे में मैंने एक ब्रीफ आइडिया दे दिया। एंड बाकी आप लोग पीडीएफ वगैरह में देख सकते हो, बाकी इन्फॉर्मेशन है डिटेलिंग में और भी सारी सारी चीज़ें एंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो सारी चीज़ें। सो आज के लिए इतना ही रखते हैं एंड मैं होप कर रहा हूँ कि सभी स्टूडेंट को ये वीडियो लेक्चर समझ में आ गया। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ यार, बाय।